जय माता दी। आज हम class 8 की It So Happened book supplementary reader का एक और चैप्टर करने जा रहे हैं, जिसका नाम है The Selfish Giant. The Selfish Giant, इसमें क्या है कि एक जाइंट है, मतलब कि बहुत विशालकाय इंसान है, बहुत बड़ा, सम लाइक कि मतलब दानव टाइप का। और सेल्फिश मतलब कि वो सेल्फिश है, वो अपने बारे में सोचता है। तो The Selfish Giant का पार्ट वन हम शुरू करने वाले हैं। तो इसमें क्या होता है कि जो जाइंट का गार्डन है वो बहुत ही ब्यूटीफुल है, वहाँ पर बच्चे आकर खेलना पसंद करते हैं। लेकिन जो जाइंट है वो बहुत ज़्यादा सेल्फिश है। उसने अपनी सेल्फिशनेस की वजह से उस गार्डन के चारों तरफ बड़ी सी वॉल बनवा दी और मतलब कि बच्चों को अलाउ नहीं करना है अंदर खेलने के लिए अपने गार्डन में, इसलिए उसने दीवार बनवा दी। Children did not enter the garden thereafter, और बच्चे उसके बाद में गार्डन में एंटर नहीं कर पा रहे हैं। Nor did spring and summer till the giant experienced a change of heart. और कोई स्प्रिंग या समर सीजन वहां पर नहीं आता है, मतलब उस गार्डन में। वैसे तो होता है, स्प्रिंग भी आता है, समर भी आता है, लेकिन उस गार्डन में ना स्प्रिंग आता है ना समर आता है। उसके बाद में जाइंट का जो हार्ट जो है, हृदय परिवर्तन कहते हैं जिसे कि उसके कुछ हार्ट में चेंज आता है, उसमें कुछ अच्छाइयाँ आती हैं, उसकी वजह से क्या-क्या और चेंजेस होते हैं वो हम देखेंगे। बहुत ही ब्यूटीफुल चैप्टर है और शायद आपने देखा हुआ, सुना हुआ भी होगा, पढ़ा हुआ होगा। अगर नहीं पढ़ा है तो आज हम पढ़ लेते हैं। Every afternoon as they were coming from school the children used to go and play in the giant's garden. Every afternoon, हर एक आफ्टरनून में जब भी वो स्कूल से वापस आते थे तो बच्चे क्या करते थे, उस जाइंट के गार्डन में जाकर खेलते थे, वहां पर जाते थे और खेलने लग जाते थे। तो उसका जो गार्डन था वो काफी ब्यूटीफुल था। It was a large lovely garden, वो बहुत ही बड़ा, बड़ा गार्डन था, सुंदर गार्डन था। विद सॉफ्ट ग्रीन ग्रास, उसमें हरी घास थी। Then here and there over the grass stood beautiful flowers like stars, and there were twelve peach trees that in the springtime broke out into delicate blossoms of pink and pearl, and in the autumn bore rich fruit. और वो गार्डन इतना प्यारा था कि वहां पर चारों तरफ हरी हरी घा, घास थी, वहां ब्यूटीफुल ब्यूटीफुल फ्लावर्स थे। फ्लावर्स इस तरीके से थे, इतने सुंदर थे जैसे कि स्टार्स हों। और वहां पे ट्वेल्व पीच ट्रीज भी थे। पीच ट्रीज में क्या था कि स्प्रिंग टाइम में वहां पे सुंदर सुंदर पिंक और पर्ल कलर के फूल वहां पे आते थे, मतलब उन वहां पर स्प्रिंग टाइम में पेड़ों पे पीच ट्रीज पे बाहर आती थी और ऑटम में उसमें बहुत सारे फ्रूट लगते थे। तो इस तरीके से वो जो गार्डन था वो बहुत ब्यूटीफुल था। The bird sat on the trees and sang so sweetly that the children used to Used to stop their games in order to listen to them. और वहाँ पे जो बर्ड्स थे ट्रीज पे वो जो बैठे रहते थे वो इतना स्वीटली सॉन्ग कर, सिंग करते थे, इतना अच्छा से गाते थे कि बच्चे जो थे वो वहाँ पर रुक जाते थे, मतलब सुनने के लिए कि उनका इतना स्वीट सॉन्ग जो होते थे वो उनको सुनने के लिए गेम्स वगैरह छोड़कर रुक जाते थे। How happy we are here they cried to each other. और बच्चे एक दूसरे के को क्या कहते थे कि हम यहाँ पर कितने खुश हैं। One day the giant came back. लेकिन एक दिन जो जायंट था वो जो बहुत बड़ा विशालकाय दानव था वो वापस आ जाता है। He had been to visit his friend the Cornish Ogre and had stayed with him for seven years. मतलब अब तक वो कहाँ था, वो सात साल से अपने, अपने फ्रेंड के यहाँ पे गया हुआ था, कॉर्निश ओग्रे के यहाँ पे। वो Cornwall in the UK, UK का रहने वाला था। ओग्रे इन द सेंस कि जो एकदम क्रूअल जायंट जो होते हैं ना, कि वो भी उसकी तरह काफी बड़ा दानव था कॉर्निश ओग्रे भी, और वो लोगों को खाता था, तो वो भी काफी फ्राइटनिंग पर्सन था। तो उसके वहाँ था वो सात साल से, अब वो वापस आया है। When he arrived he saw the children playing in the garden. और जैसे ही वो वापस आया उसने देखा कि उसके गार्डन में बच्चे खेल रहे हैं। What are you doing here, he cried in a very gruff voice and the children ran away. उसने बच्चों को क्या बोला कि तुम यहाँ पे क्या कर रहे हो, एकदम से ग्रफ वॉइस मतलब इतना रफली बोला, इतना क्रुएलिटी से बोला कि वो सारे जो बच्चे थे वो वहाँ से भाग जाते हैं। तो यहाँ पे आप पिक्चर में देख सकते हो यहाँ पे कि ये जो जायंट है ये अपने गार्डन में है और इतने मतलब क्रूअल्टी से बोला, इतना रफ आवाज में इसने बोला कि सारे बच्चे इधर उधर भाग रहे हैं, इससे सारे डर जाते हैं। My own garden is my own garden, जो मेरा गार्डन है ये सिर्फ मेरा है, said the giant. Anyone can understand that and I will allow nobody to play in it but myself. कि हर कोई समझ सकता है ये चीज़ कि मेरा गार्डन तो सिर्फ मेरा है और मैं किसी को अलाउ नहीं करता हूँ इसमें खेलने के लिए, बस यहाँ पर अगर कोई कुछ खेल सकता है या कुछ कोई कुछ कर सकता है तो वो मैं हूँ। <coughs> Sorry. So he built a high wall all around it and put up a notice board. और इसलिए उसने अपने गार्डन के चारों तरफ बहुत ऊँची ऊँची दीवार बना दी और उसके बाहर पे एक नोटिस बोर्ड लगा दिया। उस दीवार के बाहर जो मतलब गेट पर जो नोटिस बोर्ड लगा था उस पे क्या लिखा हुआ था, trespassers will be prosecuted. Prosecuted that means कि जो यहाँ पर कोई जाएगा मतलब बिना परमिशन के, ट्रेसपासर्स का मतलब पर्सन विदाउट परमिशन, Those who enter without permission और विदाउट हिज परमिशन. और प्रोसिक्यूटेड का मतलब होता है कि पनिश किया जाएगा, tried in a court of law मतलब कि यहाँ पर उसको पनिश किया जाएगा। अगर किसी ने बिना परमिशन के मेरे पार्क में घुसने की कोशिश की तो उसे पनिश किया जाएगा, इसका मतलब ये है। तो आप that you should keep in mind, trespassers will be prosecuted, ऐसा उसने अपने गार्डन के बाहर लिख दिया। He was a very selfish giant, वो बहुत ही ज़्यादा सेल्फिश था। The poor children had now no way to play, अब बेचारे बच्चों के पास में कोई भी जगह नहीं थी खेलने के लिए। They try to play on the road but the road was very dusty and full of hard stones and they did not like it. जो बच्चे थे वो रोड पे खेलना चाह रहे थे, लेकिन रोड इतनी ज़्यादा डस्टी थी, इतनी गंदी थी, और रोड पे ऑफ कोर्स हार्ड स्टोन्स होते हैं, उनसे बच्चे हर्ट भी हो सकते हैं, इसलिए वो उसे लाइक नहीं करते थे रोड पे खेलना। तो बच्चे रोड पे खेलना पसंद नहीं करते थे। They used to wander round the high walls when their lessons were over and talk about the beautiful garden inside, how happy we were there, they said to each other. और अब क्या करते थे वो, जब भी इधर उधर घूमते थे हाई वॉल्स के इधर, जब भी वो स्कूल से आते थे, जब उनके लेसन्स खत्म हो जाते थे, तो वो दीवार के चारों ओर घूमते थे और देखते थे कि कितना सुंदर गार्डन है, लेकिन हम अंदर नहीं जा सकते हैं। और हम अंदर कितने खुश थे ना, मतलब जब ये लोग खेल रहे थे तब कह रहे थे कि how happy we are here, कि हम यहाँ पे कितने खुश हैं। अब कह रहे हैं कि हम कितने खुश थे कि मतलब अब हमें अलाउ नहीं है गार्डन में जाना। They said to each other, ये एक दूसरे को कहते थे कि हम कितने खुश थे ना, अब हम गार्डन में नहीं जा सकते। Then the spring came and all over the country there were little blossoms and little birds. अब क्या हुआ कि कंट्री में स्प्रिंग सीजन आया, सारी जो कंट्री थी उस वहाँ पे मतलब बाहर आ गई, नई कौपलें आ रही हैं, नई पत्तियां आ रही हैं पेड़ों पे, छोटे छोटे बर्ड्स जो हैं वो चहचहा रहे हैं। Only in the garden of the selfish giant it was still winter, लेकिन सिर्फ वो Selfish Giant का जो गार्डन था ना उसमें अभी भी विंटर थी, मतलब वहां पे अब स्प्रिंग नहीं आई है, अभी वहां पे विंटर ही है, वही बर्फ वगैरह है। The birds did not care to sing in it as there were no children. तो बच्चे जो हैं वो वहां पर अब जो पक्षी हैं वो अभी वहां पर नहीं गा रहे हैं, ना कोई सिंगिंग कर रहे हैं, क्योंकि वहां पर कोई बच्चे हैं ही नहीं, इसलिए उसके गार्डन में अभी विंटर सीजन ही है। And trees forgot to blossom. Once a beautiful flower put it heads sorry head out for from the grass, but when it saw the notice board it was so sorry for the children that it slipped back into the ground again and went off to sleep. अब क्या होता है कि जो मतलब ट्रीज भी हैं वो भी आ, आ, मतलब नई कॉम्प्लेन नहीं आ रही है, नई पत्तियां नहीं आ रही हैं, बच्चे नहीं हैं इसलिए बर्ड्स भी सिंग नहीं कर रहे हैं। एक ब्यूटीफुल से फ्लावर ने अपना सर बाहर निकाला था घास से, ये देखने के लिए कि भाई अभी स्प्रिंग सीजन आने वाला है तो मुझे भी बाहर आना चाहिए। लेकिन जब उसने देखा नोटिस बोर्ड पे जो लिखा हुआ था Trespassers are executed, sorry prosecuted, ऐसा लिखा हुआ था। Again we are trespassers will be prosecuted. तो uh, ये जब उसने देखा, वो पढ़ा उस फ्लावर ने, तो वो वापस uh, चला गया ग्राउंड में और वापस से सो गया कि अभी विंटर ही है और वैसे भी जो जायंट है वो इतना सेल्फिश है कि वो बच्चों को तो अलाउ कर नहीं रहा है, ये नोटिस बोर्ड लगा रखा है उसने, इसलिए वो वापस ग्राउंड में चला जाता है। The only people who were pleased were the snow and the frost. जो वहाँ पे कोई अगर खुश था तो कौन था? स्नो और फ्रॉस्ट, क्योंकि उसके गार्डन में अदर कोई चीज आई नहीं रही थी, स्प्रिंग सीजन आया था, उसने एंटर नहीं किया था, बच्चों को एंट्री नहीं थी, बर्ड्स वहाँ पे सिंग नहीं कर रहे हैं, ट्रीज ब्लूज नहीं कर रहे हैं, ब्लॉसम नहीं कर रहे हैं, बस खुश था, था तो सिर्फ स्नो और फ्रॉस्ट, मतलब जो बर्फ थी और वो जो जमी हुई बर्फ जो थी पेड़ों पे वो। Spring has forgotten this garden, they cried, so we will, they cried so we will live here all the year round. अब क्योंकि जो स्प्रिंग थी वो इस गार्डन में आना भूल गई थी, क्योंकि इस गार्डन में नहीं आना चाहती थी वो, इसलिए जो स्नो है और फ्रॉस्ट है वो चिल्लाने लगे कि अब हम पूरे साल यहाँ पर रह सकते हैं, मतलब यहाँ पे अदर सीजन तो आ नहीं रहे हैं ना, इसमें कोई और चेंज आएगा इसमें, तो हम आराम से जो स्नो फ्रॉस्ट है वो उसके गार्डन में रह सकती हैं। The snow covered up the grass with his great white cloak and the frost painted all the trees silver. अब स्नो ने क्या किया कि सारी घास के ऊपर अपनी व्हाइट चादर बिछा दी। ओके, मतलब कि पूरे ग्राउंड में अगर गार्डन में स्नो गिर जाएगी तो बिल्कुल ऐसे लगेगी ना जैसे कोई व्हाइट चादर बिछा रखी हो। और फ्रॉस्ट जो थी उसने सारे जो ट्रीज थे उनको सिल्वर बना दिया, मतलब सारे ट्रीज पे जमी हुई थी बर्फ, ऐसे लग रही थी जैसे ट्रीज सिल्वर हो गए हों, सिल्वर कलर के हो गए हों। Then they invited the north wind to stay with them and he came. उसके बाद में उन्होंने नॉर्थ विंड को भी बुला लिया जो कि काफी ठंडी होती है, और वो, वो आ गई। He was wrapped in furs and he rode all day about the garden and blew the chimney pots down. और इस तरीके से वो मतलब काफी ठंडी चलती है नॉर्थ जो विंड्स होती हैं, और वो पूरे दिन रोर करती हुई चलती रहती थी और सबकी चिमनी पॉट्स जो होती हैं ना, जो चिमनीज होती हैं वो सबकी गिर जाती है, मतलब इतनी तेज बह रही थी जो नॉर्थ विंड थी वो। This is a delightful, uh, delightful sports, he said. We must ask Hail on a visit. और फिर वो क्या कहती है कि ये तो बहुत डिलाइटफुल स्पॉट है कि यहाँ पे अदर सीजन तो आ ही नहीं रहे हैं, तो हमें हेल को भी बुला लेना चाहिए उसको भी विजिट करने के लिए। हेल मतलब ओले, हेल स्टॉर्म मतलब ओल, ओलावृष्टि जो होती है। सो द हेल केम, और फिर हेल भी आ जाती है। Every day for three hours he rattled on the roof of the castle till he broke most of the slates and then he ran round and round the garden as fast as he could go. Then की वो जो जब ओलावृष्टि होती है तब क्या होता है ओलावृष्टि के टाइम पे कि जो ओलावृष्टि होती है वो तीन घंटे हर डे ऑलमोस्ट थ्री घंटे तक ओलावृष्टि होती रहती है, वो भी कहाँ पर? रूफ पे। रूफ पे जो स्लेट्स की जो छत है उसके मतलब मोस्टली जो मोस्ट ऑफ द स्लेट्स जो थी वो टूट जाती थी ओलों के कारण। जब ओले गिरते हैं तो हमें पता है कि उनमें कितना वजन होता है, मतलब बिल्कुल छोटी छोटी जो मार्बल्स होते हैं उस टाइप के होते हैं, तो उनसे स्लेट्स वगैरह टूट जाती थी। और वो पूरे time round and round garden में घूमती रहती थी जितना फास्ट हो सके। और उसके he was dressed in grey and his breath was like ice. और उसकी जो कलर होता था उन हेल का तो वो होता था एज ग्रे, और उसकी जो ब्रीथ होती है मतलब इस तरीके से लगता था बिल्कुल आइस की तरह, मतलब वो भी ठंडे ही होते हैं, तो ठंड मतलब बहुत बढ़ जाती थी गार्डन के अंदर, क्योंकि अब यहाँ पे क्या है, स्नो है, फ्रोस्ट है, हेल है एंड नॉर्थ विंड है। Then I cannot understand why the spring is so late in coming, said the selfish giant as he sat at the window and looked out at his cold white garden. I hope there will be a change in the winter. अब आ, क्या कह रहे हैं कि मतलब जो Selfish Giant है वो अपनी विंडो पे बैठा बैठा बाहर की साइड अपने गार्डन की तरफ देखता हुआ कह रहा है कि मैं सोच रहा हूँ कि मतलब स्प्रिंग इतना लेट कैसे है, स्प्रिंग क्यों नहीं आया मेरे गार्डन में। तो उसको लगता है क्योंकि कि अगर स्प्रिंग आएगा तो वेदर में कुछ चेंज होगा, लेकिन अगर क्योंकि ठंड बहुत ज़्यादा हो रही है। But the spring never came nor the summer, लेकिन स्प्रिंग भी नहीं आया और उसके बाद में समर भी नहीं आया उसके गार्डन में। The autumn gave golden fruit to every garden but the giant's garden है she gave none. तो ऑटम ने सब जगह पे फ्रूट लगे और सब जगह पे मतलब ऑटम सीजन भी आया, लेकिन सेम जैसे कि समर भी, स्प्रिंग एंड समर नहीं आए थे जायंट के गार्डन में, बाकी पूरे सिटी में आया था, उसी तरीके से ऑटम भी हर जगह पे आया, लेकिन उसके गार्डन में एंटर नहीं हुआ। और जायंट का जो गार्डन था उसमें कोई फ्रूट नहीं था, हर एक गार्डन में फ्रूट्स थे ऑटम सीजन में, लेकिन उसके गार्डन में नहीं थे। ही इज टू सेल्फिश, वो इतना सेल्फिश था। She said, so it was always winter there, and the north wind and the hail and the frost and the snow danced about through the uh, trees. और वो इतना सेल्फिश था कि मतलब कोई विंटर नहीं आया तो वो मतलब सारे जो थे, नॉर्थ विंड थी, हेल था, फ्रोस्ट था, स्नो था, वो सारे जो थे वो ट्रीज के चारों तरफ डांस कर रहे हैं कि मतलब उसके जो गार्डन में सिर्फ विंटर ही विंटर बनी हुई थी। देन वन मॉर्निंग, तो यहाँ पे जो है ना वो डांस कर रहे हैं, मतलब ये सब कुछ north wind, hail, frost, snow, तो, तो इस चैप्टर में इनको ऐसे प्रेजेंट किया हुआ है जैसे कैरेक्टर्स या पर्सन्स हो गए, मतलब जो जहाँ पे बच्चे एंटर नहीं करते हैं, जहाँ पे बर्ड सिंग नहीं करते हैं, वहां पे मतलब कोई चीज नहीं होती है। तो जो snow, frost, north wind, hail है, ये कैरेक्टर्स हैं, ये पर्सन है कि मतलब वो भी आना नहीं चाह रहे हैं ऐसी जगह पे जहाँ पे बच्चे एंटर नहीं कर रहे हैं। तो एक मॉर्निंग पे क्या होता है, the giant was lying awake in bed when he heard some lovely music. वो चुपचाप एक बार लेटा हुआ होता है अपने बेड में और उसको एक लवली म्यूजिक सा सुनाई देता है। It sounded so sweet to his ears that he thought it must be the king's musician passing by. वो जो बेड में लेटे लेटे मतलब जगा हुआ था लेकिन बेड में लेटा हुआ था और उसने जब वो म्यूजिक सुना तो उसको लगा कि कोई किंग का म्यूजिशियन यहाँ से जा रहा है तो वो गा रहा होगा, तो इतना स्वीट था वो music. It was really only a little linnet uh, singing outside his window, but it was so long since he had heard a bird singing in the garden that it seemed to him to be the most beautiful music in the world. बाद में उसे पता चलता है कि वो एक लिनेट बर्ड है, कि मतलब एक ब्राउनिश कलर का छोटा सा बर्ड होता है, song song bird that found in Europe. तो वो लिनेट बर्ड गा रहा था, लेकिन उसने तो कभी इतने टाइम से कोई इतनी सुंदर आवाज ही नहीं सुनी थी अपने गार्डन में, कोई इस बर्ड की सिंगिंग नहीं सुनी थी। तो उसको बहुत ज़्यादा वो जो म्यूजिक था उस बर्ड का वो बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल लगता है, पूरे संसार में इतना ब्यूटीफुल उसे कुछ नहीं लगता, मतलब सबसे बेस्ट म्यूजिक उसको वो लग रहा था। Then the hail stopped dancing over his head and the north wind ceased roaring and a delicious perfume came to him through the open casement. और उसकी जो ओपन विंडो होती है उसमें से क्या वो देखता है कि हेल जो होते हैं वो रुक जाते हैं, वो जो डांस कर रहे होते हैं, और मतलब नॉर्थ विंड जो होती है वो भी अब रोर नहीं कर रही है, वो भी रुक जाती है और एक बहुत अच्छी खुशबू जो है उसकी विंडो से आती है। I believe the spring has come at last, said the giant, and he jumped out of bed and looked out. अब उसको ये सब कुछ चेंजेस देखकर अपने गार्डन में वो एकदम से अपने बेड से बाहर आता है। वो देखता है कि अच्छा, इसका मतलब एट लास्ट स्प्रिंग आ ही गई है। तो वो बाहर देखने के लिए अपने बेड से बाहर निकलता है, मतलब बेड से नीचे उतरता है। यहाँ पे कॉम्प्रिहेंशन चेक है। Then the second part is here and the headlines यहाँ पे कि किस तरीके से जो बच्चे हैं उसके गार्डन में वापस आते हैं तो बर्ड्स और ट्रीज किस तरीके से ब्लूज़म करने लग जाते हैं, और उसके साथ ही साथ में जो जायंट है वो भी उन बच्चों को देख के काफी खुश होता है और काफी डिलाइटेड फील करता है। स्पेशली एक छोटा एक बच्चा उसके पार्क में आता है और उसके बाद में वो बच्चा तो कुछ टाइम बाद में ही गायब हो जाता है। तो क्यों हो जाता है, मतलब होता क्या है एक्चुअल में, तो ये हम इस सेकंड पार्ट में देखेंगे। He saw a most wonderful sight through a little hole in the wall. The children had crept in and they were sitting in the branches of the trees. अब क्या होता है कि उसकी, उसको बहुत सुंदर जो है साइट देखने को मिलती है। वो कैसे मिलती है कि उसकी वॉल में एक छोटा सा होल होता है। जायंट के लिए तो वो छोटा सा होल है, लेकिन बच्चे उसके अंदर से मतलब क्रॉल करके अंदर आ, आ गए और वो सारे ट्रीज की ब्रांचेस के ऊपर चढ़े हुए हैं। इन एवरी ट्री आप इस पिक्चर में देख सकते हो, इस तरीके से सारे जो हैं बच्चे ब्रांचेस पे बैठे हुए हैं। In every tree there he could see there was a little child and the trees were so glad to have the children back again that they had covered themselves with blossoms and Blossoms and were waving their arms gently on their heads. मतलब कि उनको जो ट्रीज थे वो उनको इतना अच्छा लग रहा था बच्चों के आने से कि वापस उसके उनके गार्डन में जब बच्चे आए थे तो ट्रीज इतने ज़्यादा खुश थे उन छोटे बच्चों से कि वो वो उनके ऐसा लग रहा था जैसे वो अपनी ब्रांच जो उनके आर्म है वो उनके सर के ऊपर से घुमा रहे हों खुशी के मारे about the children's heads. Okay. The uh, birds were flying about the twittering with delight and the flowers were looking up through the green grass and laughing. अब जो बर्ड्स थे वो उड़ वहाँ पर उड़ रहे हैं, बर्ड्स जो हैं ट्विटरिंग कर रहे हैं, चिर्पिंग कर रहे हैं, मतलब काफ़ी खुश हैं। और फ्लावर्स जो हैं वो भी अब घास से बाहर आ गए हैं, खुश हैं काफ़ी, क्योंकि जैसे एक फ्लावर ने पहले बाहर सर निकाल कर देखा था कि उसने देखा था कि नोटिस बोर्ड पे ऐसा लिखा हुआ है और बच्चे भी नहीं आए हुए हैं, तो वो वापस जाके स्लीप करने के लिए ग्राउंड में चला गया था। लेकिन अब जो फ्लावर्स हैं वो बाहर आ गए हैं, सब बहुत खुश हैं। It was a lovely scene, वो जो सीन था वो बहुत ही अच्छा था। Only in one corner it was still winter. एक कोने में अभी भी ठंड थी, मतलब पूरे गार्डन में स्प्रिंग आ गया था लेकिन वहां नहीं आया था। It was the farthest corner of the garden and it in it was standing a little boy. क्योंकि वहां पर जो वो जो कोना था वो सबसे दूर था उस गार्डन में और वहां पर एक छोटा सा बच्चा था वो खड़ा था। He was so small that he could not reach up the branches of the tree and he was wandering all round it crying bitterly. और वो जो बच्चा था वो उस पेड़ पे चढ़ नहीं पा रहा था, मतलब पेड़ की ब्रांच पे नहीं चढ़ पा रहा था और वो घूम रहा था वहीं पे और जोर जोर से रो रहा था। The poor tree was still covered with frost and snow and the north wind was blowing and roaring about it. वही एक कोने में जो पेड़ था जिस पे वो चढ़ने की कोशिश कर रहा था, सिर्फ वही ऐसा पेड़ था जिस पे अभी भी फ्रॉस्ट एंड स्नो थी और नॉर्थ विंड वहां से बह रही थी, ब्लो कर रही थी। Climb up, little boy, said the tree, and it bent its branches down and as low as it could, but the boy was too tiny. अब क्या होता है कि वो जो ट्री है वो कहता है कि क्लाइम अप लिटिल बॉय, मतलब चढ़ जाओ छोटे बच्चे, लेकिन और फिर वो ये कह के अपनी ब्रांचेस को था, वो जो ट्री था वो अपनी ब्रांचेस को इतना झुका लेता है जितना वो झुका सकता था, लेकिन फिर भी वो बच्चा उस ट्री पे नहीं चढ़ पाता है क्योंकि वो बहुत ज्यादा छोटा होता है। And the giant's heart melted as he looked out. अब लेकिन ये सारी कुछ चीज जब जायंट देख रहा था, वो दानव देख रहा था, तब उसका हार्ट मेल्ट हो जाता है, उसका दिल पिघल जाता है। How selfish I have been, he said, now I know why the spring would not come here. अब वो खुद से ही वो कहता है कि मैं कितना सेल्फिश हूँ, अब मुझे पता चला है कि मेरे गार्डन में स्प्रिंग क्यों नहीं आया था। I will put that poor little boy on the top of the tree and then I will knock down the wall and my garden shall be the children's playground for ever and ever. अब क्या कहता है कि मैं इस छोटे बच्चे को मैं उठाकर ट्री के टॉप पे रखूंगा, मतलब बिठाऊंगा, और उसके बाद में मैं ये जो दीवार है, जो मैंने ऊंची ऊंची दीवार बनवाई थी अपने गार्डन के चारों तरफ, वो भी मैं गिरा दूंगा और अब गार्डन को मैं में बच्चों को मैं अलाउ करूँगा कि वो हमेशा यहाँ पर आके एज ए प्ले ग्राउंड मैं अपना गार्डन बना दूँगा, वहाँ पे आके खेला करेंगे, हमेशा खेला करेंगे। He was really very sorry for what he had done और उसे काफ़ी बुरा लग रहा था जो उसने किया था उसके लिए कि अब उसे रियलाइज हो गया है कि वो कितना सेल्फिश था। अब वो क्या करता है? So he crept down stair and opened the front door quite softly and went out in the garden. ये सब कुछ वो सोच रहा होता है, उसके बाद में वो क्या करता है, फटाफट सीढ़ियों से उतरता है, फ्रंट डोर खोलता है अपने घर का और धीरे धीरे गार्डन में चला जाता है। But when the children saw him they were so frightened that they all ran away and the garden became winter again. लेकिन जैसे ही वो गार्डन में पहुँचता है, सारे बच्चे उसे देखते हैं और डर जाते हैं और वो डर के भाग जाते हैं। भागने से गार्डन में वापस से विंटर आ जाती है। मतलब स्प्रिंग जो थी वो बच्चों की वजह से ही थी। अगर वो इतना सेल्फिश है, वो बच्चों को ही एंटर नहीं करने दे रहा है, तो वहाँ पे विंटर भी नहीं आ रही है। Only the little boy did not run, for his eyes were so full of tears that he could not, he did not see the giant coming. अब क्या होता है कि वो जो छोटा बच्चा होता है ना, वो सिर्फ नहीं भागता है, सारे बच्चे भाग जाते हैं, क्योंकि वो इतना रो रहा होता है, उसकी आँखें इतनी आंसुओं से भरी हुई होती हैं कि वो जाइंट को देख ही नहीं पाता है। And the giant stole up behind him and took him gently in his hands. और अब वो जाइंट क्या करता है कि उसके पीछे धीरे से जाता है और उसके बाद में अपने हाथों में आराम से उठाता है। And put him up into the tree, और फिर ट्री पे बिठा देता है। जैसा कि आप पिक्चर में देख रहे हो, इसमें ये जाइंट है जो ये क्या कर रखा है, इसने बच्चों को, बच्चे को काफी सॉफ्टली उठा रखा है और अब ट्री की ब्रांच पे फिर बिठा देता है। And the tree broke at once into blossom And the birds came and sang on it, and the little boy stretched out his two arms and flung him round the giant's neck and kissed him. अब क्या करता है कि जो ट्री है, जैसे ही उस बच्चे को उस ट्री पे बिठाते हैं, वहाँ से विंटर गायब हो जाती है और एकदम से पेड़ पे बाहर आ जाती है, कोपलें खिलने लग जाती हैं, फूल खिल आते हैं और बर्ड्स जो हैं वो भी आ जाते हैं और वहाँ पे सैंग करना स्टार्ट कर देते हैं। लिटिल बॉय है जो अपने दोनों बाजुओं को निकालता है और उसकी जो दोनों भुजाएँ हैं, दोनों आर्म छोटी छोटे हाथों से वो क्या करता है कि जायंट के नेक के चारों तरफ अपने दोनों हाथों को करके और फिर उसे किस कर लेता है। And the other children, when they saw that the giant was not wicked any longer, came running. और ये सब कुछ देखता है कि मतलब किस तरीके से जो बच्चे हैं वो देखते हैं कि मतलब ये जो जायंट है वो अब इतना बेकार नहीं है, इतना क्रूअल नहीं है, इतना विक्ड नहीं है अब, क्योंकि उसने बच्चे को उठा रखा है और किस तरीके से बच्चा जो है उसको किस कर रहा है, तो वो सोचते हैं कि अभी ये अच्छा हो गया है, तो वो क्या करते हैं वापस फटाफट भागे हुए वापस आ जाते हैं गार्डन में, जो चले गए थे वहाँ से, अब वो वापस आ जाते हैं। Back and with them came the spring, और जैसे ही वो वापस आते हैं वैसे ही वापस से स्प्रिंग आ जाता है उसके गार्डन में। It is your garden now little children said the giant and he took a great axe and knock down the wall. अब बच्चों से वो जो जायंट है वो ये कहता है कि बच्चों ये अब तुम्हारा गार्डन है, तुम इसमें खेला करो। और उसने फटाफट एक बड़ी सी कुल्हाड़ी उठाई और दीवार गिरा दी। And when the people were going to market at twelve o'clock they found the giant playing with the children in the most beautiful garden they had ever seen. अब लोग जो थे वो जब मार्केट जाते थे बारह बजे तो वो देखते थे कि जायंट किस तरीके से बच्चों के साथ में खेल रहा है इतने सुंदर गार्डन में। उस, उन्होंने कभी नहीं देखा था ऐसा गार्डन, उसमें किस तरीके से एक जायंट जो है वो बच्चों के साथ में खेल रहा है। All day long they played and in the evening they came to the giant to bid him, bid him good bye. अब क्या है कि पूरे दिन जो बच्चे हैं वो खेलते हैं और शाम को है ना जायंट के पास में जाते हैं वो गुड बाय कहने के लिए। But where is your little companion he said, the boy I put into the tree. वो कहता है कि लेकिन तुम्हारा जो छोटा कंपेनियन था ना, तुम्हारा छोटा सा वो साथी था, वो कहाँ है? वो बच्चा जिसको मैंने उठाकर ट्री में बिठाया था, मतलब वो जो छोटा बच्चा था जो उस दिन रो रहा था, वो अब गार्डन में नहीं आता, बाकी सारे बच्चे आते हैं। तो वो जो जायंट था वो उस बच्चे के बारे में पूछ रहा था। The giant loved him the best because he had kissed him. जो जायंट था वो उससे सबसे ज्यादा प्यार करता था क्योंकि उस बच्चे ने जायंट को किस किया था, तो उस, उसको चेंज कर दिया था पूरा, उसका बिल्कुल हार्ट मेल्ट हो गया था, इतना अच्छा इंसान बना दिया था उसे। We don't know answer the children, he had gone away, he has gone away. वो बोले हमें नहीं पता है वो बच्चा कौन था, मतलब वो चला गया है, हमें नहीं पता वो कौन था। You must tell him to be sure and come tomorrow said the giant. Giant ने कहा कि तुम अगर जा, मतलब तुम उसे जाकर बोलना कि वो कल जरूर आए। ऐसा जायंट ने बच्चों को बोला कि कल उसे बुला कर लाना, जैसे होता है ना कि बुला कर लाना, तो कल जरूर आए वो, उसको ऐसा कहना। But the children said that they did not know where he lived and had never seen him before and the giant felt very sad. अब क्या होता है कि लेकिन बच्चे ऐसे कहते हैं बुलाने किसको जाएँ, हमें तो पता ही नहीं है वो कहाँ रहता है, और हमने तो उसे पहले कभी देखा भी नहीं ना बाद में देखा, उसी दिन देखा था हमने तो। तो जायंट को काफी सैड फील होता है, मतलब काफी बुरा फील होता है क्योंकि वो बच्चे को काफी प्यार करता था, उसको वो बच्चा काफी पसंद था। Every afternoon when school was over the children came and played with the giant. हर दोपहर को ऐसा होता था जब स्कूल की छुट्टी होती थी, जब स्कूल खत्म हो जाता था, उसके बाद वे बच्चे प्लेग्राउंड में आते थे वहाँ पर और खेलते थे और जाइंट के साथ में। But the little boy whom the giant loved was never seen again. लेकिन जिसको जाइंट सबसे ज्यादा प्यार करता था वो छोटा जो लड़का था वो कभी भी नहीं दिखा। The again, uh, the giant was very kind to all the children, yet he longed for his little friend and often spoke of him. जो जाइंट था वो सब बच्चों के लिए बहुत दयालु था, लेकिन वो अपने लिटिल फ्रेंड का इंतजार करता था, उस छोटे बच्चे का हमेशा इंतजार करता रहता था और बाकी बच्चों से उसके बारे में बात भी करता था कि वो क्यों नहीं आता, मतलब like this. How I would like to see him, he used to say. वो बहुत बार ऐसा भी बात बच्चों से कहता था कि मैं उसे कैसे देखूँगा, मतलब कभी वो आएगा क्या। Years went by and the giant grew very old and feeble. बहुत साल बीत गए, अब जो वो दानव था वो बहुत बूढ़ा और कमजोर हो गया था। Feeble means weak. He could not play about anymore, so he sat in a huge armchair and watched the children at their games and admired his garden. अब क्या होता था कि वो इतना बूढ़ा और वीक हो गया था, तो अब वो बच्चों के साथ तो नहीं खेलता था, एक बड़ी सी आर्म चेयर पे बैठा रहता था और बच्चों को खेलते हुए देखता था और अपने गार्डन को एडमायर करता था बैठा बैठा। तो आप देख सकते हो किस तरीके से बच्चे खेल रहे हैं और ये अपनी आर्म चेयर पे एकदम ओल्ड एंड फीबल जो जायंट है वो बैठा हुआ है। और यहाँ पर आई हैव मैनी, नेक्स्ट क्या होता है, I have many beautiful flowers he said, but the children are the most beautiful flowers of all. वो बैठा बैठा अपने गार्डन को एडमायर करता हुआ क्या कहता है कि मेरे पास बहुत सारे ब्यूटीफुल फ्लावर्स हैं गार्डन में, लेकिन जो चिल्ड्रन होते हैं वो सबसे खूबसूरत फूल होते हैं। One winter morning he looked out of his window as he was dressing. एक बार वो अपना, अ, मतलब कपड़े पहन रहा था, तैयार हो रहा था, उस टाइम पे मॉर्निंग में विंटर का टाइम था और वो अपनी विंडो से बाहर देखता है। He did not hate the winter now, for he knew that it was merely the spring asleep and that the flower were resting. अब वो, अ, विंटर से हेट नहीं करता, उसे पता है कि मतलब अब इस टाइम पे स्प्रिंग जो है वो सो रही है, मतलब जो फ्लावर्स हैं वो सब रेस्ट कर रहे हैं, स्प्रिंग बाद में आ जाएगी, तो अब वो विंटर से इतनी नफरत नहीं करता है। Suddenly he rubbed his eyes in wonder and looked and looked. अब एकदम से अचानक से वो क्या है, एकदम से वो चौंक जाता है, अपनी आँखें बार बार में रब कर करके देखता है कि ये क्या है, ये क्या है, देखता रहता है। मतलब it certainly was a marvellous sight, वो एकदम मार्वलस साइट लगती है, मतलब इतना सुहाना दृश्य दिखता है उसको। In the farthest corner of the garden was a tree quite covered with lovely white blossoms. Uh, its branches were golden and silver fruit hung down from them, and underneath it stood the little boy he had loved. अब उसने इतना अच्छा दृश्य क्या था कि वो जो दूर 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 जो गार्डन में जो पेड़ था, जो सबसे कॉर्नर में था, वो अब भी जो था उस पे वाइट वाइट फूल थे, बहुत सुंदर सुंदर, उसकी जो ब्रांचेस थी वो गोल्डन कलर की थी, सिल्वर फ्रूट उस पे लटक रहे थे, और उसके नीचे वही बच्चा जो था वो खड़ा था, वो छोटा लड़का जिससे वो इतना प्यार करता था, जिसका वो इतना इंतजार किया था उसने। Downstairs ran the giant in great joy and out into the garden he hastened across the grass and came near to the child. वो मतलब फटाफट भागा, सीढ़ियों से नीचे उतरा इतना खुशी के मारे, और अपने गार्डन में गया और घास को क्रॉस करते हुए वो बच्चे के पास में पहुँच गया। And When he uh, came quite close, his face grew red with anger and he said, Who hath dared to wound thee? अब जैसे ही वो बच्चे के पास में आया उसको एकदम से गुस्सा आ गया। किस चीज पे आया कि वो ऐसे कह रहा है कि मतलब हु मतलब हु हैड मतलब तुम्हारे को किसने ये हाल किया है तुम्हारा, मतलब किसकी हिम्मत हुई तुम्हें इतने वुंड देने की, कि मतलब उसने उस बच्चे के ऊपर मतलब कुछ घाव देखे थे, तो इसलिए उसका फेस एकदम रेड हो जाता है गुस्से से और वो पूछता है। From on the palms of the child hands were the prints of two nails and the prints of two nails were on the little feet. उसने देखा कि जो बच्चे की हथेली में दो कील के निशान है और दोनों पैरों में भी कील के निशान है, इसलिए उसे बहुत ज्यादा गुस्सा आ रहा था कि ये सब किसने किया है इस छोटे से बच्चे के साथ में। Who had dared to wound thee, cried the giant, tell me that I may take my big sword and slay him. वो क्या कर, क्या कहता है कि बताओ ये किसने डेयर किया है, ये किसने तुम्हें इतने घाव दिए हैं। ऐसे जोर जोर से वो जायंट चिल्लाता है कि मुझे बताओ, मैं अपनी बड़ी सी तलवार लूँगा और उसे मार डालूँगा। स्ले हिम मतलब किल हिम। सो यहाँ पे देखो, अब ये जो जायंट है ये यहाँ पे लेटा हुआ है, ये जो स्टोरी है ये बाद में आएगी, अभी नीचे है, आप पिक देख सकते हो एक बार। Keep it in your mind and this is the last paragraph of this chapter. ने नो मतलब बच्चे ने आंसर दिया, answer the child, but these are the wounds of love, कि ये तो प्यार के निशान हैं। हु आर यू, तो मतलब who are you said the giant, कि तुम हो कौन। And a strange if fell on him and he knelt before the little child. अब उसे मतलब कुछ फील होता है और वो एकदम से बच्चे के सामने मतलब झुक जाता है, अपने नीज पे बैठ जाता है। And the child smiling on the giant and said to him, you let me play once in your garden, today you shall come with me to my garden with the which is paradise. अब बच्चे ने स्माइल करते हुए उस जायंट को क्या बोला कि एक बार तुमने अपने गार्डन में मुझे खेलने दिया था ना, अब आज मैं तुझे मेरे गार्डन में खेलने दूँगा। दैट मीन्स कि पैराडाइज मतलब हेवन में ले जाने की बात कर रहा था, स्वर्ग में ले, ले जाने की बात कर रहा था उसको। And when the children ran in that afternoon they found the giant lying dead under the tree all covered with white blossoms.
तो अब क्या होता है कि जब बच्चे जब खेलने के लिए दोपहर में आते हैं स्कूल ओवर होने के बाद में, तो वो देखते हैं कि जो जाइंट है वो ट्री के नीचे लेटा हुआ है, बिल्कुल मरा हुआ, और उसके ऊपर फूल, वाइट वाइट फूल गिरे हुए हैं। ये Oscar Wilde की बहुत अच्छी स्टोरी थी, होप आपको अच्छी लगी होगी। यहाँ पे देखो आप पिक में देख सकते हो किस तरीके से ट्री के नीचे जो जाइंट है, वो जो दानव है वो मरा हुआ है। और मतलब अब वो जो बूढ़ा हो गया था तो अब वो ख़त्म हो गया था, और वो जो छोटा बच्चा था वो जीसस के रूप में आया था। उसके जो नेल्स के निशान थे वो, जैसा कि स्टोरीज में आपने देखा होगा कि जीसस को भी इसी तरीके से नेल्स लगाई गई थी पाम्स एंड फीट में, तो वो उसके निशान थे। और he was saying that these wounds are of love. And वो लास्ट में क्या होता है, वो जो बच्चा होता है, वो जो जीसस का रूप होता है, वो उस जाइंट को पैराडाइज ले जाता है। Um, सो ये बहुत ही ब्यूटीफुल सी स्टोरी थी और इसमें एक मैसेज ये था कि अगर तुम बच्चों को कहीं पे अलाउ नहीं करो, बच्चे जो होते हैं वो रियल फ्लावर्स होते हैं। अगर गार्डन में उसने बच्चों को अलाउ नहीं किया तो उसकी वजह से उसके गार्डन में कोई बर्ड्स भी नहीं आते थे, कोई सीजन ने एंटर नहीं किया, ना समर आया, ना स्प्रिंग आया, ना ऑटम आया, सिर्फ और सिर्फ वहाँ पे विंटर रहता था उस टाइम पे। जैसे ही उसने बच्चे उसके गार्डन में एंटर हुए, सारे जगह पे स्प्रिंग हो गया और बहुत अच्छे अच्छे से फूल खिल गए, बर्ड्स गाने लगे और जाइंट की लाइफ में भी हैप्पीनेस आई थी कहीं ना कहीं। Hope you like it. If you like it please hit the thumbs up button. Please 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 subscribe the channel. Put your views and suggestion in comment section. So thank you.